इस question में क्या है तो how many cubes blocks of wood of side 20 cm can be cut from a block of wood having dimension of 2 meter, 80 cm and 40 cm देखे जब भी इस question में ऐसी बात होती है ना कि किसी चीज को काट के या उसे melt करके कोई दूसरा object बना लेते हैं तो इस question में हमें इसा याद रखिए का किस चीज की बात होगी किस चीज से volume नकालेंगे इन चीज़ों में तो कुछ नहीं है अब एक चीज बताइए कि क्यूवर्ट का volume क्या होता है तो क्यूवर्ट का volume क्या होता है length into breath into height तो यह होता है क्या होता है अब एक चीव इसमें क्या दिया हुआ है सबसे पहले इसमें दिया हुआ कितना कितने क्यूब बनेंगे यह पूछ रहा है तो 20 के कितने क्यूब बनेंगे देख लेते हैं इन्टू 20 इन्टू 20 यह क्या है एक क्यूब है अब नम्मरों क्यूब नकालने थे तो करना गया पड़ेगा एन का इन्टू पस इसको करिए 1 times ठीक है अब देख लीजे ये 1 times और ये कितने बार में 1 तो कितना आगया 10 आगया आगया आप कुछ नहीं करना आप क्या करना है ठीक है एक 0 से 1 0 और cancel हो जाएगा हो जाएगा तो n equal to कितना जाएगा यदर मैं लिख लेता हूँ एक 0 से ये 0 cancel हो गया तो इतर n equal to कितना जाएगा? n equal to कितना जाएगा? 2 into 10 into 4 इसको solve करेंगे तो कितना जाएगा? n equal to कितना जाएगा? n equal to 80 तो number of cubes कितने बनेंगे? 80 बनेंगे ठीक है? तो अपना answer क्या होगा? 80 हो गया I think questions बनी में आओगा तो simple question था तो option number क्या है? ठाइट क्या होगा? इसका answer होगा. ओके दोस्तों? तो question क्या है? 2 year ago, a bleach had 6,000 people. बिलेज में क्या है, 2 साल पहले 16,000 लोग थे. In upcoming year, the population increase by 10% जो 2 साल के बाद पहले मनलब उसके बाद जो आने वाला आगे वाला साल था ना, उसमें क्या होगा? 10% क्या होते है? Population increase हो जाती है. But in a next year, if the some people had left the village and population had decreases by 18% तो इसके बाद क्या होता है? अगले साल, कुछ लोग चले जाते हैं और क्या होता है? गाणों छोड़के चले जाते हैं. तो क्या होता? Population क्या होती है? 18% क्या होती है? कम हो जाती है. Then the present population will be. दीकिए, simple question है. अग उसे ये combine निकाल दीजिए. तो combine किस तरीके से निकालते हैं देकि 10% क्या होगा? increase हुआ. इसके बाद क्या होगा? 18% क्या हो suspect हुआ. ठीक है? इसके बाद कुछ नहीं. वही effective percentage का former लगा दिया. तो solution आ गया. तो 100 से divide कर दिया. 0 से 0 गया. कितना? 1.8 आ गया. इसको add किया तो कितना आ गया? 9.8 आ गया. माइनस 9.8 आ गया. इतने percent से क्या हुई population? decrease हुई है. ठीकिए? अब दो साल पहले कितनी थी? दो साल पहले थी कितनी? 16,000. ठीकिए, बताइए, 16,000 कितनी थी? 16,000 थी. ठीकिए, ये कितनी थी? पूरी 100% थी. 100% अब बताइए, कितनी percent population decrease हुई? 9.8 नकाल देते हैं. ठीकिए, 9.8 नकाल दीजिए, सबसे पहले percentage में. तो बस अपकी क्या जाएगी? value है. क्या जाएगी? कितने लोग कम हुए है population से. ठीकिए? तो इसका into करेंगे तो क्या होगा? तो 16,000 है ना? 16,000 है ठीकिए? 16,000 है, ठीक 16,000 में, 16,000 into 98, ठीकिए? 98, 98 नहीं है, 9.8 है, ठीकिए? वो भी कहा 9.8 है, ठीकिए? इसको करेंगे into, तो upon में क्या है? 100 है, upon में 100 है, 0 से क्या होगा? 0 cancel हो जाएगे, और इसका into, point का into, और 0 हो वालो, 9.8 into, 10 हुआ तो कितना होगा? 98 हो गया, ठीकिए? अब कुछ नहीं करना क्या करना है? 98 को क्या करना है? 98 into 16 कर दो, तो कितना आ गया? 68 या 48 का 8, 4 carry, 6, 9 जा, 54 और 58, तो कितना आ गया? 58 अब इसको solve करेंगे, तो कितना होगा? 8 जा और 9 जा, इसको जोड लीजिए, तो कितना हो जाएगा? 8 और 16, 10 और 15, इतनी क्या होई? पॉपुलिशन क्या होई? क टॉटल पॉपुलिशन दे कितनी? 16,000, ठीक है न, पॉपुलिशन कम कितनी होई? 1568, इसको कहीं subtract, तो कितना होगा? 10 में से 8 जाएगे, तो 2 बचेगा, 9 में से 6 जाएगे, तो कितना बचेगा? 3 बचेगा, ठीक है? और 9 में से 5 जाएगे, तो कितना बचेगा? 4 बचेगा, पांच में से एक जाएगा, तो कितना बचेगा? चार बचेगा और एक बचेगा. ठीक है, कितनी यागी population? इतनी population क्या है के लिए? उस टाम प्रजेंच population क्या होगी? 14,430. ठीक है, तो option देखे लिए तो option क्या है? मैंने simple तरीका बताए किस तरीके solve कना है? तो 14,432, option number क्या है, फोर्थ क्या है, इसका answer होगा, ओके दोस्तों, तो यह फोर्ज है, जो इसका answer होगा, तो question क्या है, circumference of a circle of a radius is 7 cm, तो देखे, simple question है, circumference पूछ रहा है, क्या होता है, क्या है मनलब circumference, तो आपको circumference का formula पता होना चाहिए, क्या होता है, तो circumference कितना होता है, 2πr होता है, कितना होता है, 2πr होता है, ठीक है, अब 2 की value कितनी दी होगी है, 22 upon 7, r की value कितनी दी होगी है, 7 दी होगी है, ठीक है, into करेंगे 7, ठीक है, इसको solve करेंगे तो कितना हैगा, 7 से 7 क्या होगी, 7 to 7 होगे cancel, 2 into 2, 44 cm, circumference of circle कितना आ गया? 44 cm आ गया, option number क्या है? option number क्या? fourth इसका answer है, okay दोस्तों, question क्या है? इसको क्या करना है? find करना है, इस x की value को, अब क्या दिया हुआ, angle a दिया हुआ है, ठीके न, angle a की value कितनी दिया हुई है, angle a की value कितनी 40 degree दिया हुई है, आपको पहले लारो gram एक property पता होना चाहिए, क्या होती है, कि जो opposite angle होते हैं, opposite angle, वो क्या होते हैं? equal होते हैं, किसमें पहले लरो कराम में, ठीके न, opposite angle क्या होते हैं, equal होते हैं, तो बस, क्या होगा इस के according, तो angle, a equal to क्या होगा, angle d होगा, ठीके न, internally, आप x की value नकाल ली हैं, तो देखी, कुछ नहीं है, ये जो line है, ये कितने टिगरी की है, पूरी, 180 degree की है, तो फस, कुछ नहीं है, क्या है, angle D plus angle X equal to कितना होगा? 180 degree, ठीक है न? I think समनी में आगया हो, क्या बोल ला हूँ? ठीक है, तो angle क्या है, angle X है, अब angle D की value बन को पता है क्या है, angle D की value कितनी है, 40 है, तो angle X की value कितनी है रहेगी? 180 180 minus 180 minus कितना है रहेगा? 40, ठीक है, तो X की value कितनी है रहेगी? X equal to angle X की value कितनी है रहेगी? 140 degree रहेगी, I think question समनी में आगया होगा, simple question था, ठीक है न? तो 140 क्या है, इसका answer होगा, 140 degree, ठीक है न? तो जो 140 क्या होगा, इसका answer होगा, तो option देख लेते हैं, option number क्या है, फोर्थ क्या है, इसका answer है, जो उपर angle D होगा, उनको करिए क्या add, तो angle A plus angle B plus angle C equal to, plus क्या होगा, angle D angle D की value नकाल ने, equal to कितना होगा, 360 degree होगा 360 degree होगा, अब angle A की value कितनी है? angle A 80, B है 100 और C कितना है 50, तो value पॉट करिए, तो 80 plus 100 plus 50, ठीक है न? और plus क्या होगा? D की value में नकाल ने, equal to 360 है इसको add करेंगे, तो कितना होगा, 100 plus 50 plus 80, तो 1 130 होगा, पलस 100 होगा, 2 30 होगा, 2 30 plus angle D, ठीक है न? तो angle D की value जागी, बस equal to करिए, 360 तो angle D की value कितनी आ जाएगी? subtract करेंगे, उससर जाएगा, तो angle D की value कितनी जाएगी? 1 30 आ जाएगी, तो angle D की value कितनी है? कि 1 30 डिगरी आ जाएगी या अंसर? बस तो यह है अपना क्या आंसर है, तो angle D की value कितनी है? 1 30 डिगरी है, तो option देख लेते हैं, option क्या है? तो option number क्या है? फर्स्ट क्या इसका answer है? the remainder when 3p cube minus 7 is divided by p minus 7 तो remainder बताने है simply, जब क्या होता है? कि इसको क्या करते हैं? इससे divide करते हैं, तो कुछ नहीं है, simple question है, बैसको देख दर divide कर रहा है उसको तो क्या 3p cube minus 7? 3p cube minus 7 को किस से divide करना है? इसको divide किस से करना है? p minus 7 से, p minus 1 से, ठीक है न? तो p minus 1 से divide करना है, अब क्या एक चीद देखिए, इता किस चीच की requirement है? इता requirement है, 3p square की requirement है जब इसका in 2 किस से होगा? 3p से, 3p square से p का in 2 होगा, तो कितना आएगा? 3p cube आएगा, इसका minus का in 2 से होगा, तो कि minus 3p square आएगा अब क्या होगा, sign change हो जाएंगे, तो यह होगा माइनस, यह होगा, plus, तो यह क्या होगा, cancel हो जाएगा, अब क्या बचेगा, बचेगा 3p square plus 7, अब किस चीज की requirement है, अब requirement किसकी है, plus 3p की requirement है ठीकी न? तो plus 3p into P होगा तो कितना होगा? 3p square हो जाएगा ठीक है? अब आओ लिगा है? minus 1 into 3p से होगा कितना होगा? minus 3p होजाएगा अब क्या होगा? sine change होगा माइनस और ये भी plus हो जाएगा ठीक है ये होजाएगा cancel हो जाएगा तो कितना हो जाएगा बचे का अब 3P और अपना क्या है यह प्लस 7 है प्लस 7 है अब किस चीज की requirement है अब only requirement किसकी है 3 की requirement है ठीक ना प्लस क्या करना है फ्लस 3 क्या技भए ठाए ठाना है प्लस 3 करेंगे तो क्या होगा तो 3P हो जाएगा दो लिख लेते भी और अपना क्या है भाई ये माइनस 1 कि इंतू 3 होगा तो माइनस क्या हो जाएगा माइनस? 3 हो जाएगा अब क्या होगा simply sin change होगा तो minus j हो जाएगा जी plus हो जाएगा तो ये क्या हो जाएगा cancel हो जाएगा अपना ये cancel हो जाएगा तो कितना बचा minus minus 7 से 3 गया तो कितना बचा minus 4 बचा तो अपना remainder कितना आ रहा है इसका remainder आ रहा है कितना minus 4 आ रहा है तो यह क्या रहा अपना आंसर रहा थिकले ना आपकोसेंट पूछता तो क्या होता। को सेंट क्या हो तो 3P स्क्वेर प्लस 3P प्लस प्लस कितना होता प्लस 3 होता ठीक है तो प्लस क्या लिखते 3 होता तो option देख लिए तो option क्या है तो माइनस 4 इसमें option number क्या है इसका first क्या है इसका answer है ओके दोस्तों क्या है after spending rupees 75,000 for remodeling a house देखे क्या है कि उसने क्या किया 75,000 रुपे उसको घर को सुदानने में खर्च कर दिया इसके बाद क्या बोलना है सानिया सॉल्ड दा house at a profit of 20 परतन कोई सानिया नाम की लड़की उसने क्या किया 75,000 रुपे घर लगाने के बाद सुदानने के बाद घर में 20% profit पर उसको क्या sell कर दिया और कितने में किया 36,000 रुपे में 36,000 रुपे में 36,000 रुपे में इतने 36,000 इसको sell कर दिया then how much did he spend to buy it तो उसको बताना कितना रुपे में उसने खरीता था देखे सिंपल कोश्चन है इसमें क्या दिया हुआ है आपको 20% profit का value दी हुई है तो 120% की value कितनी दी हुई है इतनी दी हुई है कितनी दी 36,000,000 दी हुई है ठीक है न तो बस लिख दीजिए आपको क्या नकाल लिया है आपको 100% की सबसे बहले value नकाली है 100% की value कितनी आजाएगी इसको solve करेंगे simply तो मैं कर देता हूँ उदर पर मैं 0 को let कर लेता हूँ मानके चलिए यह 5 0 में इसको ब 100 upon 120 ठीक है 120 अब इसको कर यह solve तो 0 से क्या होगा यह 0 cancel 1 जा और 3 जा तो x की value कितनी आ गई? x की value कितनी आ गई? 30 आ गई ठीक है ना? लेकिन 5 0 क्या थे? उपर थे तो बस 5 0 और लिख लीजिए तो 2 और 3 4 5 ठीक है ना? इतना रूपे क्या किये उसने? 100% उसकी price की दिनी इतनी थी बस simple question था बट उसने क्या वह लगा? 75,000 रूपे क्या किये उसने? उसने क्या किये? खर्च किये किसने किये? 75,000 रूपे उसने खर्च किये ठीक है ना? तो इसमें कुछ नहीं करना, इसमे 29 ये कितना था अपना? 29,29,25,000 रूपे ठीक है ना? तो ये गया उसकी cost price होगी ठीक है ना? तो उसकी कितनी price होगी ये? उसकी cost price होगी जो उसने क्या? उस घर को खरीदा होगा ठीक है ना? I think question समझे में आवगा simple question था तो option देख लेते हैं तो option क्या है? option number 29,25,000 तो option number क्या है? इसका first क्या होगा? इसका answer होगा? ओके दोस्तों? तो एक question दी हुई है कुछ? आपको देख रही होगी तो ये कुछ दिया हुआ है आपको 2a upon under root 2 equal to क्या लखा है? 2 under root 2 लखा हूँ है और क्या पूछ रहा है? एक ही value पूछ रहा है तो कुछ नहीं है इसमें क्या 2a equal to क्या है? 2 under root 2 है ठीक है ना? अपको अन में क्या दिया हुआ है? under root 2 है तो कुछ नहीं करना इसमें ये 2 क्या होगा? इसमें into होगा तो क्या हो जाएगा? 2a equal to 2 into under root 2 into under root 2 क्या होता है? 2 हो जाता है ठीक है ना? तो बस इसको solve कर दिये तो क्या होगा? एक क्या टान एकाल टूह कि जा जाएगा ठीकिना एक इंडी टूह कि ऊपर दें लेते हुठि क्या रहा है कि रहे कि यहोगा ज़िक दोGS कुछ प्रमेंIT में जैंघा एक lekाली गोलते लाएट म॓ंट क्मा घया दोगा नहले 200 से एक हम क्यों भी अत्तों चाहें된 merch हूं जो जाए कितना 0 और 6 है तो कितना हो जाएगा 120 आजाएगा ठीक ना अब आगी क्या बोला है एक क्या दिया हुआ है 63 और 57 दिया हुआ है कितना दियो 63 और 57 दिया हुआ है इसको एड करेंगे तो कितना हो जाएगा 0 और 6 और 1 तो कितना हो जाएगा 120 हो जाएगा 120 अब लेक्स क्या है, 45 और 39, तो कुछ नहीं है, 120, 39 और 45, इनको add कर लीजिए simply, तो कितना हो जाएगा, 9, 5, 14, 1 कैरी, तो कितना हो जाएगा, 5 और 8, 8, 4, 12, 12 क्या होगा, 12, 1 कैरी, तो कितना हो जाएगा, 3, तो कितना हो जाएगा, 324 आगया, टोटल नमबर और टर्म कितने अपने पाद, 6 थे, ठीक है, 324 हो करिए क्या, 6 से डवाइट करिए, तो 6, 5 जा कितना होता है, 30 होता है, ठीक है, कितना बचा, 2 बचा, तो 6, 4 जा कितना होता है, 24 होता है, त तो average कितना आगे 54 आगे तो option देख लेते तो option क्या है तो option number क्या है इसका थाइट क्या होगा इसका answer होगा ओके दोस्तों question क्या है राहूल is 10 year younger than गौतम राहूल क्या है 10 साल छोटा है किस से गौतम का है ठीक है question में सीधा बोल दिया क्या गौतम बड़ा है राहूल से कितने साल बड़ा है difference कितना का है 10 सल का क्या है इंके बीच में difference है ठीक है अब आंगे क्या बोले 10 year hence दस साल बात the ratio of the age is of राहूल and गौतम is 2 ratio 3 तो इन ढौनों की पीच में क्या ratio कितना है टू रेशियो ठीड है। ठीगे न Infinite रहें मतलब कि कितने साल का Difference है। अब आज़े क्या पूचा क्वेशन है। कि find a percentage of Rahul, देखे, percentage पूछा है Rahul की, तो percentage बतानी जो क्या करेंगे, देखे, present of Rahul बतानी थी, तो अपने बस क्या है, ये 10 साल बात का ratio है, प्रजेंटेज से, तो कुछ नहीं करना है, क्या करना है, 2 इंटू क्या करना है, 2 इंटू 10 करना है, तो कितना जाकर 20 आ जाएगा, 20 क् क्या है, तो क्या करना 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 है, तो क्या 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 क का first is का answer होगा, okay दोस्तों, question क्या है, total time taken by two train to cross each other in 20 seconds, तो दोनों train को क्या है, जब cross करने में कितना समय लगता है, 20 seconds लगता है, the speed of both train is 10 meter per second, तो दोनों की speed कितनी है, 10 meter per second कि इनकी speed है, what is the combined length of both train, तो combined length बतानी है, देखे, इसमें क्या है, relativity का concept लगता है, speed relativity का, उसमें क्या होता है, कि अगर direction train की क्या हो, same हो, तो speed क्या होती है, subtract हो जाती है, ठीके न, difference कर देते हैं, अगर direction क्या हो, opposite हो, ठीके न, तो speed क्या होती है, add हो जाती है, ठीके न, तो जो अनकी स्पीड होगी अढ़ो होगी स्पीड कस तरीके सा अढ़ ना इसस स्पीड होगी ठीक हेसमें यह कलूक और 10 अखीज स्पीड रही तो CLAVory कुछ नियोगी उनकी लेंथ हो गी कि खुल होगी distance upon time ठीक है ना तो बस अब इसको solve कर दीजिए तो कितना हो जाएगा 20 into 20 तो कितना हो जाएगा equal to L1 plus L2 ये दोनों की क्या है कमाई length है तो बस इसको solve करेंगे तो कितना जाएगा 400 meter के आजाएगी इसकी length आजाएगी इसकी train की आजाएगी ओके तो अपना answer कितना है 400 meter है ठीक है तो ऑप्सन क्या है इसका फोर्थ क्या होगा इसका answer होगा तो question क्या है युक्ता get rupees 350 to buy fruit and vegetable for her mother mother तो उसने क्या कि 350 रुपे क्या है मम्मी के लिए के vegetable of fruit खरीदने के लिए वह मानने के चली market गई she buy fruit for birth of 148 ठीक है उसने क्या fruit पे क्या है 148 रुपे खर्च किये how much money is spent for buying vegetable बताना क्या है कि vegetable पर उसने कितने पैसे खर्च किये if she return rupees 42 तो हर मतर्व उसने क्या कि कि 32 रुपे क्या अपनी मम्मी को लोटा है तो बताना क्या था simple आपको कि उसने vegetable पर कितने पैसे खर्च किये simple question है देखे उसने क्या किये fruit पे कितना 148 मम्मी को लोटा है कितना 42 ठीक है एसको add कर ये तो कितना हो जाएगा 0,9,1 इतना रुपे क्या मन के चल लिए उसने क्या कि पूरे खर्च कर दी है टोटल कितने ले गई थी टोटल ले गई थी कितनी तीन सो पचांस रुपे ले गई थी इसको करिये क्या sab tribak करिये इससे अगर से sab tribak करेंगे तो कितना आगा जीरो फाइमनाइन और सिक्स ओव दंट एक शॉसराट रोपय क्या उसने फूरूट्स खरी देद है इक शॉसराट रोपय के ठीक है तो आपका आंट पूर्ट्स की रूपीज उसने फूर्ट्स पे खर्च किए तो और नमबर क्या है इसका फोर्थ क्या होगा इसका आंसर होगा ओके दोस्तों क्या है 15% of water bill is reduced from the original bill तो क्या होता है ओर जिटल बिल से क्या करते 15% क्या करते रिडियूस कर देते हैं तो उसको क्या है 15% कम करने के बाद उसको कितना रुपए देने पड़ते हैं 170 रुपए उसको बैलंस पे करना पड़ता है ठीक है ना क्या बोला है how much was the original bill तो बता ना original bill क्या है कि simple question है और 100 में से अकर 15% कम करेंगे तो कितना होगा 85% आएगा कितना 85% आएगा ठीक है ना 85% की value कितनी होती है इसमें given है 85% की value कितनी दी हुई है 85 की दी है कितनी 170 रुपीज दी हुई दी हुई है आप उ कितनी की नकाल लिए आप 100% की नकाल लिए है तो बस कुछ नहीं x की value नकाल लिए तो cross multiply कर जीए तो आपका क्या जाएगा answer आजाएगा तो x की value कितनी जाएगी इदर से 170 into 100 upon कितना 85 ठीक है इसको solve करेंगे तो क्या होगा 5 बन जा 5 और 5 7 जा 35 तो इसको काट दीजिए 5 से ठीक न तो 5 से जाएगा तो कितना बचेगा 5 तू जा 10 ठीक है अब solve करेंगे simple 7 बन जा 7 टी बन जा 17 यही बन से बन जाएगा तो कितना आ जाएगा अपना x की value कितनी जाएगी x की value जाएगी कितनी 100 रूपी सड़ी 200 के जाएगी 200 200 के जाएगी 200 रूपीस किया जाएगी इसकी value जाएगी तो simple question था I think sony में आया होगा मैंना कुछ नहीं किया है 85% की value given थी 117 और 100% की नकाल नहीं थी तो simply cross multiply किया 200 रूपे इसकी originality price है ओके दोस्तों तो question क्या है difference between two numbers is 20% of the larger number देखिए कोई 2 number है जो उसका difference है ना वो larger number कितना 20% है if the smaller number is 20 then larger number is what? देखिए simple question है मान के चलिए पहला अपना x है और बड़ा number x है और छोटा number के है y है इनका difference कितना होता है 20% हो bigger number 20% कौन सा? 20% हो bigger number कौन सा मान के चलिए x है ठीक है अब बताए y की value कितनी थी हुई है छोटे number की चोटे की value दीए कितनी y equal to 20 दीए चोटे number की value कुछ नहीं करना है बुक्या करना है by की value put कर दीए तो x minus 20 equal to 20% 20% को किस तरीके से लख सकते है 20% को लख सकते है 20 upon 100 into x लख सकते हैं इसको solve कर लीजे तो x x cancel 1 जा 5 जा आ गया तो 1 upon 5 आ गया इसको solve करेंगे तो कितना आ जाएगा 5x 5 to 10 तो 100 equal to कितना आ जाएगा equal to 5x आ जाएगा इसको solve कर लेंगे तो 4x equal to 100 आ जाएगा अब x की value कितनी आ जाएगी x की value कितनी 25 तो अपना बड़ा number कौन सा है 25 क्या अपना बड़ा number है I think समनी में आएगा को simple question था था थीक है तो option देख लेते, option number क्या है इसका 4th क्या होगा इसका answer होगा question क्या है I send 15 parcel of oranges तो उसने क्या कि यह 15 parcel of oranges इसके बेट दिये what was the total bet of parcel तो बताना क्या है की पूरा total bet कितना है if the each bet of bet कितना है यह अगर एक parcel का bet कितना दिया हुआ है इतना दिया हुआ है तो बताना कितना total bet बताना है दिखिए कुछ नहीं है 10 इसको solve करेंगे simply अच्छी से तो क्या आएगा तो कितना हो जाएगा 10 1 upon 2 इसको solve करेंगे तो 10 2 जा 20 और 21 upon 2 कितना parcel है 15 parcel है इसको simply क्या कि रिए solve करने लिए तो इसको solve करेंगे तो कितना होगा इसको 30 और 315 ठीके ना कितना है कितना है कितना है कितना है तो इसको solve करेंगे बता रहा हूं किस तरीकी से मैंने solve किया है equal to कितना होगा 2 बन जा 5 जा और 7 जा 0.5 जा तो कितना आ गया 157.5 kg इसका answer होगा ठीके दोस्तों तो मैं पताता हूं किस तरीकी solve किया है ठीके कुछ नहीं किया है मैंने इसका into किया है simple ठीके तो option number किया है इसका fourth इसका answer होगा मैंने simple into इस तरीकी से किया कि 21 था ठीके ना तो 21 को किस तरीकी से लख सकता हूं 21 प्लस 1 लख सकता हूं into किया 15 ठीके इसको पॉंट 2 है ठीके इसको मैंने इस वार्वेट में solve किया जमा लिया और इसको solve कर दिया तो 20 कंट 2 से करेंगे तो आगा कितना 300 ठीके 300 प्लस 15 ठीके 300 पंदरा पॉंट 2 इसको solve करेंगे तो अपना answer क्या मिलेगा यह क्या मिलेगा अपना answer मिलेगा ओके दोस्तों तो simple question था तो इसका answer क्या है 15.5 15 157.5 kg का answer होगा ओके दोस्तों तो option number क्या है इसका 4th क्या answer होगा तो इस question में क्या है इसको simplify करना है ठीके ना आपके सामने दिया हुआ है 3x plus 2 की power cube plus 3x minus 2 की power cube देखे simple question है आपको identity पता होने चाहिए कि a plus b का whole cube की क्या होती है तो लिख देता हूं a plus b की whole cube की तो क्या होती है a cube plus b cube plus 3a square b plus 3a b square अब कुछे नहीं करना है आपको क्या करना है जो 3x plus 2 का whole cube है उसके यहां a की value put करिए और b की value put करिए तो a की value क्या है दर पे 3x है और b की value क्या है 2 है ठीक ना तो put करते है क्या होगी 3x cube plus 2x cube plus 3 into 3x square into 2 plus 3 into 3x और 2 गा square into 2 square ठीक ना इसको solve करेंगे तो क्या होगा इसको solve तो 9 9 4 जा 4 4 जा 12 जा 12 जा 36 ठीक ना तो 36 क्या आगे 36 x आ गया ठीक है और इसको solve करेंगे तो क्या होगा 3 square कितना होता 9 9 3 27 into 2 तो कितना होगा 54 x square इसको solve करेंगे तो कितना हो जाएगा 8 plus 27 x cube ठीक है अब क्या बच्छा बोल ला है नीचे दूसरा क्या है यह plus क्या है plus 3x minus 2 सिप क्या है क्या है जो minus 2 ऑना बो चेंच होगा है तो कुछ नहीं करना है सेम बोई रहेगा जहाहां बी की value put जा क्यों क्या करना माइनस 2 माइनसी की खोट सांद चेंच होगा थिके나 थो इदर क्या होगा 27 x cube q ki 3 x का क्यूब होगा इसमें क्या होगा इसमें 3 का इंटू हुआ था और बी था अगेला तो कितना होगा माइनस 54 x स्क्वार हो जाएगा अब लास्ट क्या था 36 x देखिए इधर पर क्या था बी का स्क्वार हो रहा है तो माइनस 2 का स्क्वार करेंगे तो कितना होगा प्लस 4 ही होगा था तो अधर कितना आएगा प्लस 36 x जाएगा अब करिए सिंपली का कैंसर करिए तो यह कटी जाएगा और यह कटी जाएगा ठीक है एड क्या होगा एड होगा 27 प्लस इंटू 27 क्यूब 27 क्यूब तो कितना हो जाएगा 54 x to the power cube इसकी बाद प्लस क्या हो तो कितना हो जाएगा 72 x कितना हो जाएगा 72 x ओक दोस्तों तो अपका क्या अंसर यह अपना क्या गया अंसर आगया ठीक है ना 54 x cube और 72 x आगया ठीक है यह क्या अपना अंसर है ओके तो option देख लिए तो option क्या है तो option number क्या है थाइट होगा ओके दोस्तों तो थाइट क्या है इसका आंसर है question क्या है if 16-3 into a-7 equal to minus 14 तो then a equal to what देखिए simple question है जो एक question दी हुई है कुसे नहीं करने ना सबसे पहले कि 16-3 अंदर into कर दिया 3a का और 3-7 जा 21 ठीक है ना लेकिन क्या plus का होगा 27 क्यों होगा क्योंकि minus minus क्या होता है plus होता है ठीक है equal to कितना दिया हुआ है minus minus 14 दिया हुआ है ठीक है इसको करिए solve तो क्या होगा यह इदर से 6 उससाइड जाएगा तो कितना बचेगा एकको यहाएगा तो कितना ऐसे जाएगा –3 ऑसे ह AuthA 16 गया जाएगा तो कितना 20 त्यक्वक्त तो कितना बचेडी हो गया और यह भी उससाइड जाएगा 21 ンनीकnya रभ झाएगा चीकर हो फिका है माइनस माइनस से माइनस क्या होंगे कैंसल हो जाएंगे ठीक है अब एक ही वैल्यू कितनी आ जाएगी 3 उससे डिवाइड होगा तो 3 बन जा 3 तू केड़ी और 19 तो एक ही वैल्यू कितनी आगी 19 आ गई ओके दोस्तों तो सिंपल कोश्चन था यहां हकी तो मीनस 3 खीक है तो माइनस 3 गें टो मैंस 0-3 माइनस 3 खितना पिलस 27 मागया 10 इसो वैसितनी प्राव गया 9 टू नाइन गया करें है को यह सांसर है क्वा सि험 Beim 막 visit good goods at 40% above the cost price. तो ट्रेडर उसने क्या किया, कि cost price से 40% क्या किया, अब क्या किया mark कर लिया. अब आगे क्या बोल ला है, what allow a discount of 25%? तो जो 40% बढाने के बाद उसने क्या किया, 25% का उसे discount दिया. तो what is the gain percentage? तो बताना क्या है कि gain percentage क्या है? देखे, माल लीजिया, 100% क्या था? मनला 100 क्या था? उसका cost price थी. उसने क्या किया, 40% क्या किया, उसको बढ़ा दिया. तो कितना हो गया? 140 आ गया. ठीक है, जो 140 है वो क्या है पूरा? इकॉल टू 100% है. ठीक है, उसको माल लीजिया, ठीक है? अपनको क्या बोला? अब बोल क्या रहा है, 25% का उसने क्या discount भी दिया. अगर वो 25% का discount देता है, तो कितना परसन की value उसके पास बचेगी? मनलाब वो batch एगा. तो 75% पर क्या करेगा? वो उसको sell कर देगा. ठीक है न? उस value से. तो इसको x की value जासे calculate कर लो. x की value calculate करेंगे. तो एगर कितना जाएगा? 140 into 75. ठीक है? अपन? 100. ठीक है? ये 4 है. ठीक है? तो 140. अब इसको करिए cancel. ठीक है? तो 0 से क्या होगा? 0 cancel. और ये कितना है? 5 जा, 7 जा, 5 बन जा, 5 बन जा, और 2 फाइब जा. ठीक है? तो x की value कितनी आ गई? x एकल टू कितना आ गया? 7 into 15. इसको solve करेंगे तो x की value कितनी आ गई? तो x की value कितनी आ गई? 7, 5 बन जा 7 और 0. तो कितना? 1, 0, 5 रुपीज. तो मनलब क्या है? कि उसने 105 रुपे में क्या किया? उस ID कल को बैद दिया. लेकर उसने लगा है कितने लगा है? कितने लगा है? उसने बैचा कितने में? 105 रुपे में. डिफरेंस कितने का है? 5 रुपे का क्या है? डिफरेंस है. तो 5 रुपे का डिफरेंस है. इसका नकाल दीजिए percent. तो percentage कैसे नकालते है? difference. cost price कितनी 100 है? into 100 कर दीजिए. तो 100, 700 cancel तो कितना आ गया? equal to कितना आ गया? 5% तो 5% क क्या होगा? इसका answer होगा. ठीक है? तो option देख लिए तो option क्या है? तो option number क्या है? इसका 3 क्या होगा? answer होगा. ठीक है? तो 5%. वोगे दोस्तों. इस question में क्या है? तो how many cubes blocks of wood of side 20 cm can we cut from a block of wood having dimension of 2 meter, 80 cm and 40 cm? देखे जब भी इस question में ऐसी बात होती है न कि किसी चीज को काटके या उसे melt करके कोई दूसरा object बना लेते हैं. तो इस question में हमें से याद रखिए का किस चीज की बात होगी? तो बात होगी किस की? वॉल्यूम की बात होगी. ठीक है न? तो किस चीज से वॉल्यूम नकालेंगे ठीक है न? इन चीज़ों में. तो कुछ न यह होता है क्या? क्यूबाट का होता है. अब एक चीज बात है क्यूब का क्या होता है? क्यूब का क्या होता है? क्यूब का क्या होता है? क्यूब होता है. ठीक है? साइट का क्या होता है? क्यूब होता है. ठीक है? अब एक चीज बात ही, इसमें क्या दिया हुआ है सबसे पह side of cube कितने है उसका side कितनी cube की 20 cm 20 cm के कितने cube बनेंगे ये पूछ रहा है 20 cm के कितने cube बनेंगे देख लेते है into 20 into 20 ये क्या है एक cube है अब नमबरों cube नकाल नहीं थे तो करना गया पड़ेगा n का into पस इसको करिए simply solve तो क्या होगा यह कितने बार में जाएगा वन जा और यह कितने टू बार में चला गया ठीक है यह कितने बार में जाएगा 4 times और यह कितने बार में जाएगा 1 times ठीक है? अब देख लीजिए यह 1 times और यह कितने बार में 1 तो कितना आगे? 10 आ गया आगया? अब कुछ नहीं करना आप क्या करना है? ठीक है? एक 0 से 1 0 और cancel हो जाएगा हो जाएगा है तो n equal to कितना जाएगा? यहाँ मैं लिख लेता हूँ 1 0 से a 0 cancel हो गया तो इतर n equal to कितना जाएगा? n equal to कितना जाएगा? 2 into 10 into 4 इसको solve करेंगे तो कितना जाएगा? n equal to कितना जाएगा? n equal to आएगा 80 तो number of cubes कितने बनेंगे? 80 बनेंगे ठीक है? तो अपना answer किया होगा? 80 हो गया I think questions मझे में आऊगा तो simple question था तो option number कितना है? tight किया होगा? इसका answer होगा ओके दोस्तों तो question किया है? 2 year ago a bleach had 6000 people bleach में किया है? 2 साल पहले 16,000 लोग थे in upcoming year the population increased by 10% जो 2 साल के बाद पहले मनलब उसके बाद जो आने वाला आगे वाला साल था ना उसमें क्या होगा? 10% क्या होते है? population increase हो जाती है but in the next year if the some people had left the village and population had decreases by 18% तो उसके बाद क्या होता है? अगले साल कुछ लोग चले जाते हैं और क्या होता है? गाना छोड़के चले जाते हैं 10% क्या होता है? population क्या होती है? 18% क्या होती है? कम हो जाती है then the present population will be simple question है अग उसे यह combine निकाल लीजिए तो combine किस तरीके से निकालते हैं 10% क्या हुआ? increase हुआ 18% क्या हुआ? ठीक है? इसके बाद कुछ नहीं वही effective percentage का formula लगा दिया तो solution आ गया 100 से divide कर दिया 0 से 0 गया इदर solve कितना हुआ? minus 8 आ गया और solve किया तो कितना आ गया? solve किया तो कितना? 1.8 आ गया score add किया तो कितना आ गया? 9.8 आ गया minus 9.8 आ गया इतने percent से क्या हुई population decrease हुई है ठीक है? अब 2 साल पहले कितनी थी? 2 साल पहले थी कितनी? 16,000 ठीक ही बताइए 16,000 कितनी थी? 16,000 थी ठीक है न यह कितनी थी? पूरी 100% थी 100% थी अब बताइए कितनी percent population decrease हुई? 9.8 नकाल देते हैं 9.8 नकाल दीजिए सबसे पहले percentage में तो बस अपकी क्या जाएगी? value है क्या जाएगी कितने लोग कम हुए है population से ठीक है? तो इसका into करेंगे तो क्या होगा? तो 16 16,000 है न? 16,000 है ठीक है? 16,000 है 16,000 है 16,000 में 16,000 into 98 ठीक है? 98 98 नहीं है 9.8 है ठीक है न? वह भी क्या 9.8 है ठीक है इसको करेंगे into तो upon में क्या है? 100 है upon में 100 है 0 से क्या होगा? 0 कैंसल हो जाएगे और इसका into point का into और 0 हो वालो 9.8 into 10 हुए तो कितना हुए? 98 हो गया ठीक है? अब कुछ नहीं करना है क्या करना है? 98 को क्या करना है? 98 into 16 कर दो तो कितना आ गया? 68 या 48 का 8 4 carry 6 9 जा 54 और 58 तो कितना आ गया? 58 आ गया? ठीक है अब इसको solve करेंगे तो कितना होगा? 8 जा और 9 जा इसको जोड लीजिए तो कितना हो जाएगा? 8 और 16 और 10 और 15 इतनी क्या हुई? पॉपुलिशन क्या हुई? क्या हुई? क्या हुई? क्या हुई? क्या हुई? टूटल पॉपुलिशन क्या हुई? टूटल पॉपुलिशन क्या हुई? 16,000 पॉपुलेशन कम कितनी हुई एक हजार 568 इसको कही सब्ट्रेक्ट तो कितना होगा 10 में से 8 जाएंगे तो 2 बचेगा 9 में से 6 जाएंगे तो कितना बचेगा 3 बचेगा ठीक है और 9 में से 5 जाएंगे तो कितना बचेगा 4 बचेगा ठीक है और 5 में से 1 जाएगा तो कितना ठीक है तो कितनी आगी population? इतनी population क्या है के लिए? उस time present population क्या होगी? 14,432 ठीक है तो option देखे लेते हैं option क्या है? मैंने simple तरीका बता है किस तरीके solve करना है? तो 14,432 option number क्या है इसका? 4th क्या है? इसका answer होगा ओक दोस्तों तो यह 4 है जो इसका answer होगा तो questions क्या है ta circumference of a circle of a radius is 7cm तो simple question है circumference पूच रहा है क्या होता है क्या है맛 मतलब circumference तो आपको circumference का formula पता होना चाहिए thingHow to circumference कितना होता है 2pi r switch होता है न दो क्या हो गें 22 आपॉन 7, 내E SERPet1 पॉन 7 इसकर 25, друзья होगे श्युक्तों pleasant learning तो कितना आएगा? 7 से 7 क्या होगे? 7 से 7 होगे, cancel. 2 इंटो 2, 44 क्या होगा? cm. तो circumference of circle कितना आ गया? 44 cm आ गया. तो option number क्या है? option number क्या? 4th इसका answer है. Okay, दोस्तों. Question क्या है? In a parallelogram ABCD, value of x when i equal to angle a equal to 40 degree. तो दीके, question क्या है? कि x की value find करना है? तो जी, जो x की value है, इसको क्या करना है, find करना है x की value को. अब क्या दिया हुआ? Angle a की value कतनी दियुए है? Angle a की value कतनी, 40 degree दियुए है. आपको एक पहले रोग्राम में प्रोपर्टी पता होने चीए, क्या होती है, कि जो अपोजेट एंगल होते हैं, वो क्या होते हैं, एक्कॉल होते हैं, किसमें पहले रोग्राम में है, ठीके न, अपोजेट एंगल क्या होते हैं, एक्कॉल होते हैं, तो बस, तो क्या होगा इस तो वस कुछ नहीं है क्या है एंगल D प्रस एंगल X एकॉल टू कितना होगा 180 टिग्री ठीक है ना I think समन्य में आ गया हो क्या बोल ला हूं ठीक है तो एंगल क्या है एंगल X है अब एंगल D की वैल्ली उपन को पता है क्या है एंगल D की वैल्ली कितनी है 40 है तो एंगल X की वैल्ली कितनी आएगी 180 माइनस 180 माइनस कितना आएगा 40 ठीक है तो X की वैल्ली कितनी आएगी X एकॉल टू एंगल X की वैल्ली कितनी आएगी 140 डिग्री आएगी I think question समझ में आयोगा, simple question था, ठीके न, तो 140 क्या इसका answer होगा, 140 degree, ठीके न, तो 140 क्या होगा, इसका answer होगा, तो option देख लेते हैं, option number क्या इसका, fourth क्या इसका answer है, तो जो opposite angle होते हैं, वो क्या होते हैं, equal होते हैं, किसमें पहले रोग्राम है, तो question क्या है, इसमें क्या है, आपको correlator के angle का सम कितना होता है, 360 degree होता है, अब कुछ नहीं करना है, जो ऊपर angle दिये हुआ, उनको करिये क्या, add, तो angle A, plus angle B, plus angle C, equal to, plus क्या होगा, angle D, angle D की value नकालनी, equal to कितना होगा, 360 degree होगा, 360 degree होगा, अब angle A की value कितनी है, angle A 80, B है 100, और C कितना है 50, तो value port करिये, तो 80 plus 100 plus 50, ठीके न, और plus क्या होगा, D की value में नकालनी है, equal to 360 है, इसको add करेंगे तो कितना होगा, 100 plus 50 plus 80, तो 1 30 होगा, 2 30 होगा, 2 30 plus angle D, ठीके न, तो angle D की value जागी, बस equal to करिये, 360, तो angle D की value कितनी है, subtract करेंगे उस सच जाएगो, तो angle D की value कितनी है, 130 आजाएगी, तो angle D की value कितनी है, 130 degree आगी answer, बस यह है अपना क्या answer, तो angle D की value कितनी है, 130 degree है, तो option देख लेते हैं, option क्या है, option number क्या है, first क्या है, answer है, question क्या है, the remainder when 3p cube minus 7 is divided by p minus 7, तो remainder बताने simply, जब क्या होता है, कि इसको क्या करते हैं, मनलब कि इससे divide करते हैं, ठीक है, इससे divide करते हैं, तो question नहीं है, simple question है, मैं इसको divide करते हैं, तो क्या है, 3p cube minus 7, 3p cube minus 7 को किस से divide करना है, इसको divide किस से करना है, p minus 7 से, p minus 1 से, ठीक है, तो p minus 1 से divide करना है, अब क्या एक चीद देखिए, इता किस चीच की requirement है, इता requirement है, 3p square की requirement है, जब इसका in 2 किस से होगा, 3p से, 3p square से p का in 2 होगा, तो कितना आएगा, 3p cube आएगा, इसका minus का in 2 से होगा, तो कि minus 3p square आएगा, अब क्या होगा, sign change हो जाएगे, क्या होगा, sign change हो जाएंगे, ठीक है, तो यह होगा, minus यह होगा, plus, तो यह क्या होगा, cancel हो जाएगा, अब क्या बचेगा, बचेगा क्या, 3p square plus 7, अब किस चीज की requirement है, अब requirement किसकी है, plus 3p की requirement है, ठीक है, तो plus 3p into p होगा, तो कितना होगा, 3p square हो जाएगा, ठीक है, अब आगे क्या है, minus 1 into 3p से होगा, तो कितना होगा, minus 3p हो जाएगा, अब क्या होगा, sign change होगा, तो minus और ये भी plus होगा, ठीक है, ये होगा, cancel होगा, तो कितना होगा पचेगा, 3p, और अपना क्या है, अब किस चीज की requirement है, अब only requirement किसकी है, 3 की requirement है, ठीक है, तो plus क्या करना है, plus 3 करना है, ठीक है, प्लस 3 करेंगे तो क्या होगा तो 3P हो जाएगा लख लेते 3P और अपना क्या है बाई यह –1 गाँ 3 होगा तो minus क्या हो जाएगा 3 हो जाएगा अब क्या होगा, simply sin जो होगा minus j हो जाएगा j, plus होजाएगा तो यह क्या हो जाएगा cancel हो जाएगा अपना ये cancel हो गए तो कितना बचा minus 7 से 3 गए तो कितना बचा minus 4 बचा तो अपना remainder कितना आए … तो ये क्या रहा, अपना answer रहा ठाल, कोसेंट पूछता, तो GEORGE क्या होता 3P स्क्वार पलस 3P पलस पलस कितना होता पलस 3 होता ठाल तो प्लस क्या लगते थी होता तो option देख लेते तो option क्या है तो minus 4 इसमें option number क्या है इसका first क्या इसका answer है ओके दोस्तों तो question क्या है after spending रुपी 75,000 for remodeling a house देखे क्या है कि उसने क्या किया 75,000 रुपे उसको घर को सुधानने में खर्च कर दिया इसके वाद क्या बोला है सानिय सॉल्ड दास house at a profit of 20 परदन कोई सानिय नाम की लड़की उसने क्या किया 75,000 रुपे घर लगाने के बाद सुधानने के बाद घर में 20% profit उसको क्या sell कर दिया और कितना में किया 36,000 रुपे में 36,000 रुपे में 36,000 रुपे में इसको sell कर दिया then how much did he spend to buy it तो उसको बताना कितना रुपे में उसने खड़ी जा था लेके simple question है इसमें क्या दिया हुआ है आपको 20% profit का value दी हुई है तो 120% की value कितनी दी हुई है इतनी दी हुई है 36,000,000 दी हुई है ठीक है ना तो बस लिख दीजिए आपको क्या नकाल लिए आपको 100% की सबसे बहले value नकाल लिए तो 100% की value कितनी आजाएगी इसको solve करेंगे simply तो मैं कर देता हूँ उदर पर मैं 0 को let कर लेता हूँ मान के चलिए ये 5 0 में इसको बाद में solve करूँगा ठीक है तो कितना हुजाएगा x की value 36 into 100 upon 120 ठीक है 120 अब इसको कर ये solve तो 0 से क्या होगा ये 0 cancel 1 जा और 3 जा तो x की value कितनी आ गई x की value कितनी आ गई ठाइटी आ गई ठीक है ना लेकन 5 0 क्या थे उपर थे तो बस 5 0 लिख लीजिए तो 2 और 3 4 5 ठीक है ना इतना रूपय क्या किये उसने 100% उसकी price की दी कितनी थी बस simple question था उसने क्या वोलागा 75,000 रूपय क्या किये उसने उसने क्या किये खर्च किये किसने किये 75,000 रूपय उसने खर्च किये ठीक है ना तो इसमें कुछ नहीं करना 75,000 रूपय क्या करना सब्रेग कर देना है तो 75 जार रोपे सब्रेग करेंगे इससे तो कितना यह यह कितना था अबना 29 29,25,000 रोपे ठीके ना तो यह गया उसकी cost price होगी ठीके ना तो उसकी कितनी price होगी यह उसकी cost price होगी जो उसने क्या उस घर को खरीदा होगा ठीक ना I think question समझी में आओगा simple question था तो option देख लेते हैं तो option क्या है option number 29,25,000 तो option number क्या है इसका first क्या होगा इसका answer होगा ओके दोस्तों तो एक question दी हुई है कुछ आपको देख रही होगी तो यह कुछ दिया हुआ है आपको दिया हुआ है तो क्या पूछ रहा है एक ही वैल्यू पूछ रहा है तो कुछ नहीं है इसमें क्या तू है इसमें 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 इसमे सब्सक्राइब करना है जो अपने पात दी हुई है यह कुछ नंबर दी हुए है कितने नंबर है छे नंबर दी हुए है इनको कुछ इस पॉर्मेट में जमाएंगे जैसे कि देखिए इसमें क्या दिया हुआ है ठीक है जो जया कितने 0 और 6 है तो कितना हो जाएगा 120 अब क्या है एक क्या दिया हुआ है 63 और 57 स्कुआ और 57 स्कुर्ण करेंगे तो कितना हो जाएगा 0 और 6 और 1 तो कितना होएगा 120 होजाएगा 120 अब लेक्स क्या है 45 और 39 तो कुछ नहीं है 120 इनको add कर लीजिए simply तो कितना होजाएगा 9 5 14 एक कहरी तो कितना होजाएगा 5 और 8 8 4 12 बारा क्या होगा 2 एक कहरी तो कितना होजाएगा 3 तो कितना होजाएगा 324 आगया तो टोटल नमबर और टर्म कितने अपने पाद 6 थे ठीक न 324 हो करिए क्या 6 से डवाइट करिए तो 6 5 जा कितना होता है 30 होता है ठीक है कितना बचा 2 बचा तो 6 4 जा कितना होता है 24 होता तो average कितना आ गया 54 क्या आगया अपना answer आ गया तो average कितना आगया 54 आगया तो option देख लेते तो option क्या है तो option number क्या है इसका ठाट क्या होगा इसका answer होगा ओके दोस्तों question क्या है Rahul is 10 युर यंगर अन गौतम क्या है दस साल चोटा किसे गौतम का है तो क्या third है Спасибо गोत्म बढ़ा है राहू से विन से १ि बढ़ा है डिफॉरेंस कने का है दस साल का है इनके बीच में difference है 12 साल का क्या यह फिर और का इन दोनों के बीच में 12 क्रवान का वन इंताइब जो क्या करेंगे ऑने बतारी तो अपने बस क्या है यह बात का रेशियौ है प्रजेंटेज से तो कुछ नहीं करना है क्या करना है टू इंटू क्या करना है टू इंटू तो दस साल क्या होगी इसका आंसर होगा, तो option number देख लेते क्या है, तो option number क्या है इसका, first इसका आंसर होगा, ओके दोस्तों, question क्या है, total time taken by two train to cross each other in 20 seconds, तो दोनों train उगो क्या है, जब cross करने में कितना समय लगता है, 20 seconds लगता है, the speed of both train is 10 meter per second, तो दोनों की speed कितनी, 10 meter per second की इनकी speed है, what is the combined length of both train, तो combined length बतानी है, देखिए इसमें क्या है, relativity का concept लगता है, speed relativity का, उसमें क्या होता है, कि अगर direction, train की क्या हो, same हो, तो speed क्या होती है, subtract हो जाती है, ठीके न, difference कर देते हैं उनका, अगर direction क्या हो, opposite हो, ठीके न, तो speed क्या होती है, add हो जाती है, ठीके न, याद रखिएगा, ठीके इसमें क्या है, direction क्या है, दोनों की opposite है, तो जो उनकी speed होगी न, वो क्या होगी, add हो जाएगी, तो speed किस तरीके सा add होगी, 10 plus 10 ठीक है ना यह क्या होगी speed होगी distance क्या होगी कुछ नहीं होगी उनकी length होगी तो L1 plus L2 यह क्या है train की लंबा ही है और समय कितना ले रही है 20 second ले रही है ठीक है ना I think आपको फॉर्मुलात जनरल पता होगा क्या होता speed उक्कल्डू क्या होता distance upon time ठीक है ना तो बस अब इसको solve कर दीजिए तो कितना होगा 20 into 20 तो कितना होगा equal to L1 plus L2 यह दोनों की क्या है कमाई length है तो बस इसको solve करेंगे तो कितना जाएगा 400 meter क्या जाएगी इसकी length जाएगी इसकी train क्या जाएगी okay तो अपना answer कितना है 400 meter है ठीक है तो option देख लेते हैं option क्या इसका 4th क्या होगा इसका answer होगा तो question क्या है Yukta get rupees 350 to buy fruit and vegetable for her mother तो उसने कहा कि 350 रुबे क्या है मम्मी के लिए के बैजी टेवल और fruit करीदने के लिए वो मानके चली बार मार्केट रही see buy fruit for birth of 148 ठीक है ना उसने क्या fruit पर क्या है 148 रुपे खर्च किये how much money is spent for buying बैजी टेवल बताना क्या है कि बैजी टेवल पर उसने कितने पैसे खर्च किये इसने क्या कि बैजी टेवल पर कितने पैसे खर्च किये है इसने क्या कि फूट पर कितने है 148 मम्मी को लोट आए कि इसको एट करिए तो कितना हो जाएगा 091 इतने रूपे क्या मन की चलिए उसने कि इस पूर्च कर दिए टोटल कितने ले गई थी टोटल ले गई थी कितनी 350 रूपे ले गई थी इसको करिए कि अगर सब्परेक करें गे तो कितना आएगा 0596 रूपे क्या उसने फूर्ट ख्री dew il 16ुपे तो आपको उसने कैज्णार 1 खरसकों कई आपके है सब्सक्राइब विए नॉपर कैस का फॉर्थ च्ड८ोगा रिअधर उशन गाट कटा क включ र है तो सबस्क्राइब from the original bill, तो क्या होता है, और original bill से क्या करते है, 15% क्या करते है, reduce कर देते है, then rupees 170 bill will be balance to be paid, तो उसको क्या है, 15% कम करने के बाद, उसको कितना रुपे देने पड़ते हैं, 170 रुपे उसको balance pay करना पड़ता है, ठीक है, ना, question क्या बोला है, how much was the original bill, तो बताना, original bill क्या है, कि simple question है, अगर 100 में से 15% कम करेंगे, तो कितना होगा 85% आएगा, कितना 85% आएगा, ठीक है न, बस, कुछ नहीं, x की value न काल लिए, तो cross multiply कर जीए, तो आपका क्या जाएगा, answer आजाएगा, तो x की value कितनी आजाएगी दर से, 170 into 100, अपन कितना, 85, ठीक है, इसको solve करेंगे, तो क्या होगा, 5, बन जा 5, और 5, 7 जा 35, तो इसको काट दीजिए 5 से, ठीक है, तो 5 से जाएगा, तो कितना बचेगा, 5, 2 जा, 10, ठीक है, अब solve करेंगे, simple, 7 बन जा 7, T बन जा 17, यहीं बन से बन जा जाएगा, तो कितना आजाएगा, अपना, x की value कितनी आजाएगी, x की value आजाएगी, 100, 200 किया जाएगी, 200, 200 किया जाएगी, 200, 200 किया जाएगी, 200 किया जाएगी, इसकी value आजाएगी, तो simple question था, I think सबनी में आएगा, मैंना कुछ नहीं किया है, 85% की value given थी, 117, और 100% की नकालने थी, तो simply cross multiply किया, swap किया, तो कितना आजाए x की value, जो उसका original bill की price है, वो कितनी है, 200 रुपे, इसकी original bill की price है, ओके दोस्तों, तो question क्या है, the difference between two number is 20% of the larger number, देखिए, कोई 2 number है, जो उसका difference है, वो larger number कितना 20% है, if the smaller number is 20, then larger number is what, देखिए, simple question है, मान के चलिए, पहला अपना x है, और बड़ा number x है, और छोटा number किया है, वा है, ठीकिना, इनका difference कितना होता है, 20% हो bigger number, 20% कौन सा, 20% हो bigger number कौन सा है, मान के चलिए x है, ठीक है, अब बताए, y की value कितनी दी हुई है, छोटे number की, छोटे की value दी है, कितनी, y equal to 20 दी हुई है, question में किवेन है, ठीक है, छोटे number की value, कुछ नहीं करना है, वो क्या करना है, y की value put कर दीजिए, तो x minus 20, equal to 20%, 20% को किस तरी किसे लिख सकते है, 20% को लिख सकते है, 20 upon 100 into x, लिख सकते है, इसको solve कर दीजिए, तो x x cancel, 1 जा 5 जा, आ गया, तो 1 upon कितना 5 आ गया, इसको solve करेंगे तो कितना आ जाएगा, 5x, 5, 2, 10, 100, equal to कितना आ जाएगा, equal to 5x आ जाएगा, इसको solve कर लेंगे तो, 4x equal to 100 आ जाएगा, आ जाएगा, अब x की value कितनी आ जाएगी, x की value कितनी 25, तो अपना बड़ा number कौन सा है, 25 किया अपना बड़ा number है, I think समनी में आगे को simple question था, ठीके न, तो option देख लेते हैं, option number क्या इसका, 4th क्या होगा, इसका answer होगा, question क्या है, I send 15 parcel of oranges, तो इसने क्या कि ये 15 parcel of oranges इसके बेट दिये, what was the total bet of parcel, तो बताना क्या है कि पूरा total bet कितना है, if the each bet of bet कितना है, अगर एक parcel का bet कितना दिया हुआ है, इतना दिया हुआ है, तो बताना कितना total bet बताना है, दिखिए, कुछ नहीं है, 10, इसको solve करेंगे simply अच्छे से, तो क्या होगा, तो कितना हो जाएगा, 10, 1 upon 2, इसको solve करेंगे, तो 10, 2 जा 20, 21 upon 2, कितना parcel है, 15 parcel है, इसको simply क्या कि रिए, solve कर लिए, तो इसको solve करेंगे, तो कितना होगा, इसको 30 और 315, ठीके न, कितना है कितना है कितना है, 315, divided by 2, ठीके न, मैं solve करेंगे, बता रहा हूं किस तरीकी समयने solve किया है, equal to कितना होगा, 2 upon 5 जा, और 7 जा, 0.5 जा, तो कितना आ गया, 157.5 kg, इसका answer होगा, ठीके दोस्तों, तो मैं पताता हूं किस तरीकी solve किया है, ठीके, कुछ नहीं किया है, मैंने इसका into किया है, simple, ठीके, तो option number क्या है इसका, fourth इसका answer होगा, मैंने simple into इस तरीकी से किया कि 21 था, ठीके न, 21 को किस ठरी किसे लिख सकता हूँ, 21 प्लस 1 लिख सकता हूँ, इंटू किया 15, ठीक है, इसको 1 पॉण 2 है, ठीक है ända, इसको मैंने इस वारज़ट में solve किया, जमा लिया और इसको solve कर दिया, तो 21 पॉण इससे करेंगे तो आग़ा कितना 300, ठीक है, 300 प्लस 15, 315 upon 2 तो कितना जाएगा 315 upon 2 इसको solve करेंगे तो अपना answer क्या मिलेगा ऊपर अपना answer आया न यह क्या मिलेगा अपना answer मिलेगा ओके दोस्तों तो simple question था तो इसका answer क्या है 15.5 बन 57.5 kg का answer होगा ओके दोस्तों तो option number क्या इसका 4th क्या answer होगा तो इस question में क्या है इसको simplify करना है ठीक है आपके साथ में दिया हुआ है 3x plus 2 की पावर क्यूब plus 3x minus 2 की पावर क्यूब देखे simple question है आपको identity पता होने चाहिए कि a plus b का whole cube की क्या होती है तो लिखने देता हूँ a plus b की whole cube की तो क्या होती है a cube plus b cube plus 3a square b plus 3a b square अब कुछे नहीं करना है आपको क्या करना है जो 3x plus 2 का whole cube है उसके यागा a की value put करिए और b की value put करिए तो a की value क्या है दर पे 3x है और b की value क्या है 2 है ठीक है तो put करते है क्या होगी 3x cube plus 2x cube plus 3 into 3x square into 2 plus 3 into 3x और 2 गा square into 2 square ठीक है इसको solve करेंगे तो क्या होगा इसको solve तो 9 9 4 जा 4 4 जा 12 जा 12 जा 36 ठीक है तो 36 क्या आगे 36 x आ गया ठीक है इसको solve करेंगे तो क्या होगा 3 square कितना होता 9 और 9 3 है 27 और into 2 तो कितना होगा 54 x square इसको solve करेंगे तो कितना हो जाएगा 8 plus 27 x cube ठीक है अब क्या बच्छा बोल ला है नीचे दूसरा क्या है यह plus क्या है plus 3x minus 2 सिप क्या है जो minus 2 है बोचेंज होगा है तो कुछ नहीं करना है अजया बोलक पीका सेमगे रहेगा, जहाँ ज यह당स ब की value-pot की बोलना माइनस 2 ही inkा साइब सेद्था कंज़ोगा अधकल बोलक इच्छेंगा तो क्या होगा 8 बच एगा इसमें क्या होगा इसमें 3 का इंड 2 हुआ था और बी था गिला तो कितना होगा माइनस 54 x square हो जाएगा तो जाएगा यह अब लास्ट क्या था 36 x देखिए इधर पर क्या है जो अपनी जो बैल्लू थी ना इधर पर क्या होगा था बी का square हो रहा एंसर कड़िये तो यह कर जायेगा और यह कर जायेगा थिकः एट क्या क्या होगा, moundSub finan thoughts 27 plus to 27 cube 227 cube तो कतना हो जाएगा fifty for x to the must cube इसकी बाद plus क्या हो जाएगा स्कूआइड करेंगे तो words 72x कितना हो जाएगा 72 52 x ओके दोस्तों, तो अपका क्या और क्या आए यह अपना क्या आगया आश है ठीकिना 54 x क्यूब और 72 x आगया यह क्या अपना आश है ओके तो ओस्तिलों देखे लिए दो why दो Sut summer क्या है तो अप्शन नमर क्या है तो then equal to what? देखिए simple question ना जो equation दी हुई है उसे नहीं करना सबसे पहले क्या 16 minus क्या 3a अंदर into कर दिया 3a का और 3 7 जा 21 ठीक है ना लेकिन क्या plus का होगा 27 क्यों होगा? क्यों होगा? क्यों क्या होता है? plus होता है ठीक है equal to कितना दिया हुआ है? minus 14 दिया हुआ है ठीक है? इसको कर ये solve तो कितना क्या होगा? ये इसको add हो जाएगा माइनस 3 ये equal to 16 गया तो 20 औims 30 कितना हो गया और ये भी से जाएगा 27 हो जायगा ठीक है मैनस 27 और इसा क्षेर करें गीज़िक मैनस 3 a एक प्वैंस कितना हो जायगा 55 हो जाएगा मैनस से मैनस क्या होंगे इनसल हो जाएगे ठीक है अब एकий वैल्ली आ ने रिगी 3 इससे डिवाइड होगा, तो 3 बन जा 3, 2 केड़ी और 19, तो A की value कितनी आ गई, 19 आ गई, ओके दोस्तों, तो simple question था, I think 7 में आया होगा, ठीके न, minus 7 इंटू किया है, ठीके न, minus 3 का इंटू, एसे किया, तो minus 3 A आ गया, और minus 7 का इंटू, minus 3 से किया, तो कितनी आ गया, plus 27 आ गया, equal to 14 होगा, इसको स्वाल किया, तो क्या आ गया, equal to 19 आ गया, तो option नमबर क्या इसका, option नमबर क्या इसका, first क्या इसका answer है, तो A इसका answer होगा, question क्या है, a trader mark his good, goods at a 40% above the cost price, तो एक traders ने क्या किया, cost price से 40% क्या किया, अब क्या किया, मार्क कर लिया, अब आगे क्या बोला है, what allow a discount of 25%, तो जो 40% बढ़ाने के बाद उसने क्या किया, 25% का उससे discount दिया, तो what is the gain percentage, तो बताना क्या है, कि gain percentage क्या है, देखे, माल लीजिया, 100% क्या था, बनलब 100 क्या था, उसका cost price थी, पूरा equal to 100% है, ठीक है, उसको माल लो 100% है, ठीक है, अब उनको क्या बोला, अब बोल के रहा है, 25% का उसने क्या discount भी दिया, अगर वो 25% का discount देता है, तो कितने percent की value उसके पास बचेगी, मनलाब वो बैचेगा, तो 75% पर क्या करेगा, वो, उसको sell कर देगा, ठीक है, उस value से, तो इसको x की value जार से calculate कर दो, x की value calculate करेंगे, तो एगर कितना जाएगा, 140 into 75, ठीक है, upon 100, ठीक है, यह 4 है, ठीक है, तो 140, अब इसको करिए cancel, ठीक है, तो 0 से क्या होगा, 0 cancel, और यह कितने 5 जा, 7 जा, 5 बन जा, और 5 बन जा, और 2 फाइब जा, ठीक है, तो x की value कितनी आ गई, x एकल टू कितना आ गया, 7 into 15, इसको solve करेंगे, तो x की value कितनी आ गई, तो x की value कितनी आ गई, 7, 5 बन जा 7 और 0, तो कितना 1, 0, 5 रुपी, तो मनलब क्या है, कि उसने 105 रुपे में क्या किया, बेंट दिया, लेकिंती कितने लगातेि, उसने लगाते है, सो रुपी लगा, इसको बनकर नगाल दिए ठीक है, Cars When the Profit फाइब पर सैंट तो फाइब पर सेंट क्या होगा उसको प्रोफिट भाएब पर संथंदिगल स्वाइब देख से टीन जा इसका तििन क्या हुगा उस्र होगा ठीक है तो अप्संथन क्या है इसका आंसर क्या है तो फाइब पर स electronics वह के दोस्तों, question क्या है, simple interest on rupees 1200 at 18% per annum for 9 month, बश्यक्य सिंपल question है, इसमें क्या दिया हुआ है, जो 1200 रुपे दिया हुआ है, वो क्या दिया हुआ है, प्रिंसिपल दिया हुआ है, ठीक है, rate दिया हुआ कि दिया हुआ है, ठीक है, time कि दिया हुआ है, 9 month, अब एक की बताईए, जो 18 month न, यह थारा, ठीक है, यह क्या है, यह पूरा एक साल का है, ठीक है, एक साल ही क्या है, rate है, कुछ नहीं करना है, एक साल, 9 महीने का नकालना है, तो कुछ नहीं करना, 12, एक क्या करना है 9 gone ौ þ। कर दो ढौर है तक है यह कितने का हो जाएगा पूरा आपका 9 महीने का हो चल्च है और आप क्या करें ऩ। कर दीजी है ठीए आप क्या होगा हुआ उष्यने इसको काड़ गैसे खेंषyy और करिए कांसल करेंगे तो क्या होगा त्वाल बट्वाल या थिका ना अब सो जीरो से जी रो गेंसल तो कितना गया स्वाइस को स्वाफ्ट करिए तो आपको आनसर जाए त्वाइस खुंव करते हैं टियों एसको सब्साहँ करते हैं ट्वाल गाले-टा इंजा-टौ-टौ- आगया नो महीने का आपका एसाई कितना आगया 162 रूपीज ओके दोस्तों आंसा क्या है 162 है ऑप्सन देख लिए तो ऑप्सन क्या है ऑप्सन नमबर क्यास में सेकेंड डिसका अंसार होगा ओके दोस्तों